बच्चों, आज के इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं क्लास टेंथ अलजेब्रा का practice set 5.2 ठीक है? तो practice set 5.2 को देखने के पहले हम लोग जानेंगे किसके बारे में, तो सैंपल स्पेस, सैंपल पॉइंट और एन ऑफ एस के बारे में हम लोग समझेंगे। उसके बाद फिर practice set 5.2 के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, ठीक है बच्चों? तो चलो फिर समझते हैं कि सैंपल स्पेस क्या होता है। तो देखो, जैसे कि बच्चों आपको पिछले लेक्चर में मैंने रैंडम एक्सपेरिमेंट के बारे में बताया था, है ना? रैंडम एक्सपेरिमेंट क्या होता है, जिसके रिजल्ट तो हमको पता होते हैं लेकिन एग्जैक्टली क्या आएगा वो हम नहीं बता सकते, ठीक है। जैसे कि पहला एग्जाम्पल ले लेते हैं जो मैंने आपको पहले बताया था कि if one coin is toss, ठीक है। देखिए बच्चों, अगर आप लोग एक सिक्के को उछालोगे यानी कि टॉस करोगे तो क्या क्या आ सकता है, या तो हेड आएगा या फिर टेल आएगा, बराबर है ना, इसके यही आउटकम्स होंगे। तो यहाँ पे देखो, मैं ना इसको इस प्रकार से एक करली ब्रैकेट के अंदर लिख देती हूँ, ठीक है। तो यही मेरा क्या कहलाएगा, सैंपल स्पेस कहलाएगा। यानी रैंडम एक्सपेरिमेंट में जो भी आपके पॉसिबल आउटकम्स होते हैं ना बच्चों, अगर हम उनको क्या करें इस प्रकार से अगर हम लोग करली ब्रैकेट के अंदर लिख देते हैं तो वही हमारा क्या होता है, सैंपल स्पेस होता है, ठीक है। और सैंपल स्पेस को रिप्रेजेंट किया जाता है इसकी मदद से, एस की मदद से। एस फॉर क्या, सैंपल स्पेस, ठीक है। और देखो इसको आप ऐसे भी दिखा सकते हो, ये ओमेगा की मदद से भी दिखा सकते हो। वैसे ये आपको यूज़ नहीं करना है, लेकिन बस इंफॉर्मेशन के तौर पे आप याद रखिएगा, ये जो सिंबल है ना बच्चों, ये ओमेगा का सिंबल है, ठीक है, जिसकी हेल्प से हम लोग सैंपल स्पेस को रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो सैंपल स्पेस आप लोग समझ गए। अब देखिए सैंपल पॉइंट क्या होता है तो वो भी बता देती हूँ, पहले इधर मैं लिख देती हूँ थोड़ा सैंपल स्पेस, ठीक है, ठीक। और यहाँ पे आपको बताने वाली हूँ मैं एन ऑफ एस के बारे में, ठीक है। तो बस आप लोग ध्यान से इसको समझ लीजिए। चलिए सैंपल पॉइंट क्या होता है बच्चों, तो यहाँ पे सैंपल स्पेस के अंदर ये जो आपको एलिमेंट्स दिखाई दे रहे हैं ना, इनको क्या बोला जाता है, सैंपल पॉइंट बोला जाता है। जैसे कि अगर मैं पूछूं ये एच क्या है, तो आप बोलोगे कि इस सैंपल स्पेस का क्या है, सैंपल पॉइंट है। उसी प्रकार से ये टी भी है, ठीक है, इजी है ना। सैंपल पॉइंट मतलब इसके अंदर के एलिमेंट्स, ठीक। अब ये एन ऑफ एस का मतलब क्या है, तो number of elements in sample space, N of S. इसको आप कैसे बोलोगे बच्चों, एन फॉर क्या, नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन किसमें, तो सैंपल स्पेस में, है ना। तो देखो बच्चों, ये जो आपका सैंपल स्पेस है इसके अंदर कितने एलिमेंट्स हैं गिन करके बताओ, एक और दो, यानी कि दो एलिमेंट्स हैं। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, देखो एन ऑफ एस क्या हो जाएगा बच्चों, यहाँ पर टू हो जाएगा, ठीक है, समझे ना अच्छे से। चलिए एक और एग्जाम्पल लेते हैं बच्चों। ये तो एक कॉइन का था, अगर हम लोग दो सिक्का उछालेंगे, टू कॉइन को टॉस करेंगे, तो उस टाइम पे हमारा सैंपल स्पेस क्या होगा उसे हम लोग समझते हैं। तो यहाँ पे दूसरा हम लोग एक्सपेरिमेंट कर लेते हैं। If two coins are tossed, ठीक है, अगर हमने दो कॉइन को टॉस किया तब क्या होगा? हाँ बहुत सिंपल है, देखो आपको बताती हूँ सैंपल स्पेस यहाँ पे क्या हो जाएगा। तो ध्यान से सुनते जाना मेरी बातों को, ठीक है, आपका दिमाग इधर उधर नहीं होना चाहिए, बस इधर एक बार ध्यान दे करके देख लो। देखो ऐसा हो सकता है ना कि दोनों ही कॉइन्स पे क्या आ जाए बच्चों, हेड हेड आ जाए, मतलब पहले कॉइन पे भी जैसे ये दो सिक्के हैं, ठीक है, तो ऐसा हो सकता है कि इस पे भी एच आ जाए और इस पे भी एच आ एच आ जाए, यानी कि हेड हेड, ठीक है। या फिर ऐसे हो सकता है कि इसके ऊपर टेल आ जाए, इसके ऊपर हेड आ जाए, सही है ना, ऐसे भी हो सकता है। या फिर इसका अपोजिट हो सकता है कि इसके ऊपर आ जाए हेड और इसके ऊपर क्या आ जाए बच्चों, टेल आ जाए, यानी कि एच टी, ठीक। या फिर और क्या हो सकता है, हाँ ऐसा भी हो सकता है कि दोनों ही कॉइन्स पे क्या आ जाए, टी टी, मतलब पहले वाले पे भी टी और दूसरे वाले पे भी टी, ये भी हो सकता है, ठीक है, बहुत सारी पॉसिबिलिटीज हैं, ठीक। अब इसके अलावा और कुछ हो सकता है क्या बच्चों, याद करो, और कुछ हो सकता है, या तो एच एच होगा या फिर टी एच होगा या फिर एच टी या फिर दोनों के दोनों टी टी। अभी इसके अलावा और कुछ नहीं हो सकता, ठीक है। तो यहीं पे इस ब्रैकेट को क्लोज कर दीजिए बच्चों, ठीक है। यानी जब आप क्या करोगे, दो कॉइन को टॉस करोगे तो वहां पे आपका सैंपल स्पेस ये हो जाएगा, ठीक है। अब मैं आपसे पूछूं नंबर ऑफ एलिमेंट्स बताइए, तो गिन करके बताओ कितने नंबर ऑफ एलिमेंट्स हैं बच्चों। यस, कितने, चार। देखो एक दो तीन चार, ठीक है, क्लियर है, अच्छे से समझ में आया। अब देखो एक और एक्सपेरिमेंट ले लेते हैं, तीन कॉइन वाला। आपसे ना तीन कॉइन तक ही पूछा जाएगा, इसके आगे नहीं पूछा जाएगा, इसके आगे आपको सीखने मिलेगा क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ में, ठीक है। तो अभी टाइम है, अभी बस तीन कॉइन तक ही जानिए। तो यहाँ पे तीसरा नंबर डाल देते हैं, यहाँ पे मैं लिखती हूँ if three coins are tossed, अगर हम लोग तीन कॉइन को टॉस करते हैं बच्चों तब सैंपल स्पेस क्या होगा। तो देखो इसको लिखने का ना एक तरीका है, मतलब अगर आप ऐसे याद करके जाओगे तो भूलने के चांसेस है, लेकिन अगर आपने वो तरीका याद कर लिया ना बच्चों तो आपको मतलब अगर आपने वो तरीका समझ लिया तो आपको याद करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो आपको बताती हूँ, देखो एक फॉर्मूला होता है, कौन सा फॉर्मूला होता है बच्चों, टू रेज टू एन का, ठीक है। अब ये टू रेज टू एन क्या है, तो देखो बच्चों एन मतलब क्या, नंबर ऑफ कॉइन्स। क्या बोला मैंने, एन मतलब नंबर ऑफ कॉइन्स। जैसे कि यहाँ पर देखो हमने इधर कितना सिक्का लिया था, खाली बस एक, तो एन के प्लेस पे क्या लिखेंगे, वन लिखेंगे। तो यहाँ पे लिखा मैंने टू रेज टू वन, ठीक है। तो two raise to one answer क्या आता है बच्चों, टू आता है, ठीक है। तो देखो यहाँ पर ये जो पहला वाला कॉइन वाला था बच्चों, इसमें आपका एन ऑफ एस क्या आया था, टू आया था कि नहीं, तो देखो यहाँ पे टू आया, ठीक। फिर उसके बाद यहाँ पे हमने दो कॉइन्स लिए थे, तो मैंने एन के प्लेस पे लिख दिया टू। अब टू का पावर टू, आंसर क्या आएगा बच्चों, फोर आएगा। यानी कि ये वाले एक्सपेरिमेंट में एन ऑफ एस कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा। देखो यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक। अब देखो यहाँ पे मैंने कितने सिक्के लिए हैं, थ्री कॉइन्स लिए हैं, तो एन के प्लेस पे मैं क्या लिखूंगी बच्चों, थ्री लिखूंगी, ठीक है। तो two raise to three, two raise to three का मतलब क्या है, टू का मल्टीप्लाई करना है कितने बार, तीन बार, ठीक। मल्टीप्लाई करो, टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, कितना आएगा बच्चों, एट आएगा। यानी कि इस वाले केस में, अ, एन ऑफ एस क्या हो जाएगा, चलो डायरेक्टली हम लिख देते हैं, एन ऑफ एस हमारे हो जाएँगे एट, ठीक। अब आपको करना क्या है, तो ये जो आठ आया है ना बच्चों, इसका आधा कर दीजिए, तो आठ का आधा कितना होता है, यस एवरीवन, चार होता है, ठीक। तो अभी आप क्या करोगे, चार बार एच लिखोगे, चार बार एच लिखना, फिर चार बार टी लिखना, लिख दिया। अब चार का आधा बताओ, दो, तो दो बार एच लिखना, दो बार टी लिखना, ठीक है, पूरा नीचे तक। फिर दो का आधा करो एक, तो एक बार एच लिखना, एक बार टी, ठीक है, ऑल्टरनेट रहेगा, देखो ऐसे, समझ गए। तो ये जो आपको मिले है ना बच्चों, यही हमारे लिए क्या है, सैंपल स्पेस है। यानी ऐसा हो सकता है कि तीनों ही कॉइन्स पे क्या आ जाए, हेड आ जाए, या फिर दो पे हेड एक पे टेल आए, या फिर ऐसे हो सकता है कि पहले पे हेड दूसरे पे टेल तीसरे पे हेड, ये भी हो सकता है, ठीक है, बहुत सारी पॉसिबिलिटीज हैं। इसके अलावा देखो ये भी हो सकता है एच टी टी, है ना, या फिर और क्या हो सकता है, हाँ रुको बता रही हूँ, रुको एक मिनट। ये देखो यहाँ तक हम पहुँच चुके थे ना, हाँ इसके आगे देखो टी एच एच भी हो सकता है, टी एच एच, फिर T H T, T H T, फिर उसके बाद टी टी एच, फिर लास्ट में देखो टी टी टी, है ना, ये भी हो सकता है बच्चों, राइट। तो देख लीजिए ये आठ ही है, आप काउंट करके देख लो, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, समझ गए। तो इस ट्रिक को याद रखिएगा ताकि आप कब, आपसे कभी एग्जाम में पूछा जाए कि अगर तीन कॉइन को टॉस किया तो बताओ सैंपल स्पेस क्या होता है, तो इस तरीके से आप कर सकते हो। देखो बच्चों यहाँ तक याद करना, ये याद करना, ये याद करना तो ईजी होता है, लेकिन ये जब आप याद करके जाते हो ना तो यहाँ पे भूलने के चांसेस होते हैं, इसीलिए मैंने आपको ये वाला तरीका बताया ताकि आप भूलो नहीं और एग्जाम में ज़रूर आप लिख करके आओ, ठीक है, वो भी सही सही। सिक्के वाला तो आपको समझ में आ गया, अब मैं आपको डाइस वाला बता देती हूँ बच्चों। डाइस पता है ना आपको, उस दिन भी बताया था, जब हम लोग लूडो खेलते हैं तो हमारे पास वो डाई होता है, ठीक है, ऐसा। तो देखो बच्चों अगर हम लोग एक डाई को थ्रो करेंगे तो फिर, अ, वहाँ पे उस कंडीशन में सैंपल स्पेस क्या होगा उसे हम लोग समझ लेते हैं। यहाँ पे चौथा random experiment, if a die is thrown, ठीक है, इसको मिटा देती हूँ अभी, डाई तो आपने देखा ही होगा, और डाई इज थ्रोन, एक डाई को थ्रो करेंगे तो क्या क्या आ सकता है, या तो वन आएगा उसके ऊपर, या फिर जी हाँ टू आएगा, या फिर थ्री आएगा, या फिर फोर, नहीं तो फाइव, नहीं तो सिक्स, ठीक है। इसके अलावा और कुछ आ सकता है क्या? नहीं आ सकता, क्योंकि डाइस के ऊपर बस इतने ही नंबर्स होते हैं, छः ही नंबर्स होते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः। तो देखो बच्चों यहाँ पे आपका एन ऑफ एस क्या हो गया? यस एवरीवन सिक्स हो गया, ठीक है। तो एक डाई वाला तो आसान है। अब देखो बच्चों अगर दो डाइस को थ्रो करोगे तब वहां पर सैंपल स्पेस क्या होगा, वो अगर आपसे पूछा गया तो, तो चलो आपको उसके बारे में बता देती हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे लिखते हैं कि, अ, टू डाइस आर थ्रोन. अगर हम लोग दो डाइस को थ्रो करते हैं तो इस कंडीशन में क्या होता है, चलिए बताती हूँ आपको। देखो बच्चों क्या क्या हो सकता है, जैसे कि आपके पास दो डाइस है, हाँ, तो ऐसा हो सकता है ना, कैसे हो सकता है कि दोनों डाइस के ऊपर, मतलब पहले वाले डाई के ऊपर भी वन आए और दूसरे वाले डाई के ऊपर भी वन आए, ऐसा हो सकता है। या फिर पहले वाले पे वन और दूसरे वाले पे टू आ जाए, ठीक है। पहले वाले पे वन ही रहने दो, दूसरा वाला चेंज करते जाओ इस प्रकार से, ठीक है। ये पूरा छः तक लेकर के जाना, पहले वाले पे वन और दूसरे वाले पे सिक्स, ठीक है। यहाँ पे आकर के रुक जाओ। फिर उसके बाद अब चेंज कर दो, तो अभी हम पहले वाले पे ले लेते हैं बच्चों टू और दूसरे वाले पे वन, ऐसे भी तो हो सकता है ना, समझ रहे हो कि नहीं। या फिर ऐसा हो सकता है कि दोनों पे टू टू आ जाए, या फिर पहले वाले पे टू और दूसरे वाले पे थ्री, ठीक है। अभी देखो दूसरा वाला ही चेंज करते जाना, दो चार दो पाँच और ये दो छः, ठीक। फिर उसके बाद तीन की बात कर लेते हैं, तो तीन एक तीन दो तीन तीन, फिर तीन चार, ठीक है, पूरा नीचे तक हमें लिखना पड़ेगा, बताती हूँ आपको, तीन पाँच तीन छः, ठीक। ऐसे भी हो सकता है, या फिर अभी तीन तक हमने किया ना, अब चार वाले ले लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने लिखा चार और पहले पे वन, या फिर, अ, पहले पे चार दूसरे पे टू हो सकता है, फिर चार तीन चार चार, फिर ये चार पाँच, फिर यहाँ पे चार छः, ठीक है। वैसे ही आगे भी करना है, एक बार बस आप लोग इसको समझ जाइए, ठीक है। इतना बड़ा देख करके डरना मत, बहुत सिंपल है, देखो ना कितना आसान है। क्या है इसमें, इधर एक रखो फिर इधर चेंजेस करते जाओ, उसके बाद से फिर नीचे आ जाओ तो यहाँ पे दो लिख देना और फिर यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः तक लिखते जाओ, ठीक है। बहुत आसान है। फाइव टू पाँच तीन पाँच चार पाँच पाँच और ये पाँच छः, ठीक। फिर अभी लास्ट वाला देख लो, ये छः इधर एक, छः दो छः तीन, six four six five and last में सिक्स सिक्स। ठीक है बच्चों, तो बस यहीं पे इसको क्लोज कर दीजिएगा। तो अगर आप लोग दो डाइस को थ्रो करोगे तो ये सारे आ, मतलब ये आपका क्या हो जाएगा बच्चों, सैंपल स्पेस हो जाएगा। ठीक है, अब इसके अंदर एलिमेंट्स कितने हैं, अगर मैं आपसे पूछूँ कि एन ऑफ एस यहाँ पर बताइए तो क्या होगा, पता है आपको? थर्टी सिक्स होगा। थर्टी सिक्स कैसे होगा, देखो मैं आपको काउंट करके बताती हूँ। ये देखो एक दो तीन चार पाँच छः, ये छः हुआ और ये छः है ना यहाँ तक, तो हर जगह छः ही है। देखो एक दो तीन चार पाँच छः, तो आप सिक्स का टेबल पढ़ो, सिक्स वन ज़ा सिक्स, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, सिक्स थ्री ज़ा ट्वेंटी, सिक्स थ्री ज़ा एटीन, फिर फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, फाइव ज़ा थर्टी और सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स। ठीक है, तो ये आ, मतलब यहाँ पे आपका एन ऑफ एस क्या हो जाएगा बच्चों, थर्टी सिक्स। ठीक है, तो याद रखिएगा अगर एक डाई को थ्रो करोगे तो एन ऑफ एस सिक्स आता है, लेकिन अगर आपने दो डाइस को थ्रो कर दिया तो फिर आपका एन ऑफ एस क्या होता है बच्चों, थर्टी सिक्स होता है। कैसे होता है वो मैंने आपको इधर करके बता दिया। ठीक है, तो बस आपसे इतना ही पूछा जाएगा, दो डाइस तक ही, तीन डाइस के बारे में नहीं पूछा जाएगा, चिंता ना करना। ठीक है, एक और दो का आपने सीख लिया, और सिक्के में भी बस आपसे तीन तक ही पूछा जाएगा। ठीक है, इसके अलावा कार्ड्स के भी होते हैं, कार्ड्स आपको पता है ना, तो जब उसके क्वेश्चंस आएंगे मैं आपको बता दूंगी। ठीक है, तो चलिए बच्चों इसे अगर आप लोग लिखना चाहते हैं तो लिख लीजिए, फिर हम लोग देखते हैं practice set 5.2 के क्वेश्चंस को। चलिए बच्चों अभी हम लोग practice set 5.2 के क्वेश्चंस को देखते हैं। तो ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर वन। क्या दिया है यहाँ पर कि for each of the following experiments write sample space and number of sample points. यानी कि हमें क्या करना है, जैसे कि ये जो दोनों एक्सपेरिमेंट्स दिए गए ना बच्चों, इसमें हमको सैंपल स्पेस बताना है और क्या बताना है, नंबर ऑफ सैंपल पॉइंट्स, यानी कि एन ऑफ एस हम लोगों को बताना है। ठीक है, तो देखो यहाँ पे आपका पहला एक्सपेरिमेंट क्या है कि one coin and one die are thrown simultaneously. एक कॉइन लिया हमने और एक डाई लिया, ठीक है, और दोनों को हमने क्या किया बच्चों, थ्रो किया। ठीक है, तो बताइए इस कंडीशन में आपका सैंपल स्पेस क्या होगा। तो ये तो बहुत ही सिंपल है, हम जानते हैं, क्या जानते हैं कि अगर हम लोग एक कॉइन को टॉस करेंगे तो या तो हेड आएगा या फिर टेल आएगा, बराबर। और अगर हमने एक डाई को क्या किया बच्चों, ऐसे फेंका, ठीक है, तो जब हम डाई को फेंकेंगे तो क्या क्या आ सकता है, वन आ सकता है, टू, थ्री, फोर, फाइव और सिक्स। ठीक है, ये सभी नंबर्स आ सकते हैं, बराबर। तो अब देखो अभी हम क्या करेंगे ना बच्चों, यहाँ पे जोड़ी बनाएंगे। कैसे जोड़ी बनाएंगे देखो, ऐसा हो सकता है ना कि सिक्के के ऊपर एच आ जाए यानी कि हेड आ जाए, और जो हमारा क्या है बच्चों डाई, उसके ऊपर वन आ जाए यानी कि एच वन, ठीक। या फिर ऐसे भी हो सकता है कि हेड के साथ टू आ जाए, हेड के साथ थ्री भी आ सकता है, हेड के साथ फोर भी आ सकता है, हेड के साथ फाइव एंड हेड के साथ सिक्स भी आ सकता है, ठीक। अब देखो बच्चों ये तो हमने हेड के साथ हर एक की जोड़ी बना दी। अब हम टेल को लेंगे और इसकी जोड़ी हर एक के साथ बनाएंगे, ठीक है, T one, T two, T three, T four, T five और टी सिक्स। चलिए देखते हैं।
देखो टी के साथ वन भी आ सकता है, टी के साथ टू भी आ सकता है, टी के साथ थ्री, टी के साथ फोर, टी के साथ फाइव, टी के साथ सिक्स, ठीक है बच्चों। तो बस इतने ही आपके सैंपल पॉइंट्स रहेंगे, ठीक। तो हमने यहाँ पे सैंपल स्पेस बता दिया जो हमसे पूछा गया था। अभी हमको बताना है नंबर ऑफ सैंपल पॉइंट्स, ठीक है। तो एन ऑफ एस यहाँ पर क्या हो जाएगा, काउंट कीजिए ये कितने हैं। तो देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, तो यहाँ पर हम लोग लिख देंगे बच्चों बारह, ठीक है। ये बात आप लोग को समझ में आया ना। देखो अगर हम एक सिक्के को और डाई को थ्रो करेंगे तो ऐसा हो सकता है ना कि सिक्के के ऊपर एच आ जाए और डाई के ऊपर एक आ जाए, या फिर इस पे मतलब जो हमारा कॉइन है उसके ऊपर एच रहे और डाई के ऊपर टू रहे, ठीक है। जैसे हमने इधर लिखा है H one H two H three पूरा सिक्स तक, फिर T one T two T three T four और टी फाइव टी सिक्स, ठीक है। चलो अभी दूसरा वाला देखते हैं। पहला वाला तो आसान था, कर लिया हमने। अब इसमें हमको क्या बताना है कि two digit numbers are formed using digit two three and five without repeating a digit. Yes everyone, चलो ये भी सिंपल है, बताती हूँ आपको। हमारे पास ना कितने नंबर्स हैं बच्चों, तीन नंबर्स हैं, टू थ्री एंड फाइव, ठीक है। तो इनकी मदद से हमें क्या करना है ना, दो डिजिट के नंबर को फॉर्म करना है। दो डिजिट नंबर मतलब क्या, जिसमें ना दो डिजिट आते हो। जैसे कि मैंने इधर लिखा वन वन, तो बताइए ये जो हमारा नंबर है इसमें कितने डिजिट आ रहे हैं, दो डिजिट आ रहे हैं, ठीक है। अगर मैंने इधर टू फोर लिख दिया तो ये भी दो डिजिट का ही नंबर है, समझ में आ रहा है। तो इस प्रकार से नंबर्स हमको फॉर्म करने हैं यूजिंग दीज डिजिट्स, ठीक है। और देखो यहाँ पे कंडीशन क्या है कि विदाउट रिपीटिंग अ डिजिट, मतलब यहाँ पे ना जो डिजिट्स है ना बच्चों वो रिपीट नहीं होने चाहिए। जैसे कि अगर मैंने टू लिया तो टू के साथ मैं टू नहीं ले सकती, ठीक है। यहाँ पे कंडीशन क्या है कि आप टू के साथ टू नहीं ले सकते, थ्री के साथ थ्री नहीं, वन के साथ वन, ऐसे आप नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये यहाँ पे कंडीशन है। अब देखो बच्चों आपका सैंपल स्पेस क्या होगा बताती हूँ, बहुत ही सिंपल है। देखो हम लोग एक काम कर सकते हैं, टू के साथ थ्री ले सकते हैं और टू के साथ फाइव ले सकते हैं, है ना, टू थ्री टू फाइव, ठीक है। टू के साथ टू नहीं ले सकते क्योंकि कंडीशन क्या है कि विदाउट रिपीटिंग अ डिजिट, आपका जो डिजिट है वो रिपीट नहीं होना चाहिए, ठीक है बच्चों, समझा आपको, टू थ्री टू फाइव, ठीक। अब उसके बाद हम लोग ना थ्री के साथ टू ले लेते हैं, थ्री के साथ फाइव ले लेते हैं, यानी कि thirty two and thirty five, ठीक। फिर फाइव के साथ टू ले लेते हैं, फाइव के साथ थ्री ले लेते हैं, fifty two and fifty three, ठीक है। और कोई यहाँ पे टू डिजिट का नंबर फॉर्म हो सकता है क्या? अब नहीं हो सकता, बस इतने ही होंगे, ठीक है, समझे। तो बस यही है जी आपका फाइनल आंसर। अब आप लोगों को एन ऑफ एस बताना है, बता दीजिए नंबर ऑफ सैंपल पॉइंट्स एक दो तीन चार पाँच छः, यहाँ पे लिख दो छः, this is your final answer, ठीक है, क्लियर है, समझाना दूसरा वाला भी। अब चलो बच्चों यहाँ पर हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू। अभी तक हम क्वेश्चन नंबर वन ही कर रहे थे, अभी क्वेश्चन नंबर टू पे चलेंगे। तो इसमें क्या दिया है, इसमें आपको ये डिस्क दिया गया है, आप लोग देख सकते हो। इसके अंदर छह कलर्स दिए गए हैं, red orange yellow blue green purple, ठीक है। और यहाँ पे देखो बच्चों एक ना एरो लगा हुआ है, ये देखो ये आपका एरो है, जैसे घड़ी में होती है ना सुई, वैसे ही यहाँ पे समझ लीजिए एक सुई है, ठीक है।
तो बताना क्या है कि arrow is rotated and it stops randomly on the disc, find out on which colour it may stop. देखो बच्चों, ये जो आपको एरो दिखाई दे रहा है ना, अगर मैंने इसको घुमाया, ठीक है, तो ये किसी ना किसी कलर में जाकर के स्टॉप होगा, बराबर। तो आपको क्या बताना है कि ये कौन से कलर में जाकर के रुकेगा, ठीक है, ये आप लोगों को बताना है। तो देखो बच्चों, इसका आंसर हम कैसे लिखेंगे। अब देखो एग्जैक्ट तो हम नहीं बोल सकते कि ये पर्पल में ही रुकेगा या फिर ग्रीन में ही रुकेगा, ठीक है, वो कहीं पे भी रुक सकता है। ये जो छह कलर्स दिए गए हैं इन्हीं में से किसी एक कलर में जाकर के वो रुक सकता है, ठीक है। तो अभी देखो बच्चों, यहाँ पर आपको लिखना है कि there are six colours on the disc, है ना। डिस्क में कितने कलर्स हैं बच्चों, तो सिक्स कलर्स हैं, इसीलिए जो हमारा सैंपल स्पेस है ना वो क्या क्या हो जाएगा, तो ये जो छह कलर्स हैं इनके नाम लिख दो, या तो वो रेड में रुक सकता है, बराबर, नहीं तो फिर ऑरेंज में भी रुक सकता है, ठीक, फिर येलो भी हो सकता है, फिर ब्लू भी हो सकता है, ठीक है, चाहे तो ग्रीन भी हो सकता है या फिर पर्पल भी हो सकता है, ठीक है। ये छह कलर्स में से ही वो किसी एक कलर में जा कर के रुक सकता है, ठीक। तो ये हो गया आपका सैंपल स्पेस। अब आपको यहाँ पे एन ऑफ एस बता देना है, तो काउंट कीजिए कितने कलर्स है, छह कलर्स, तो ये आपका हो गया एन ऑफ एस, यानी कि नंबर ऑफ सैंपल पॉइंट्स, ठीक है बच्चों, समझा आपको? यस। तो question number one and two हमने सॉल्व कर लिया, आप इसको देख लीजिए। फिर हम लोग देखते हैं आगे के क्वेश्चंस को। बच्चों क्वेश्चन नंबर थ्री देखिएगा, इसमें हमें क्या बताना है कि in the month of March 2019 find the days on which the date is a multiple of five. यानी कि हमें ना, जैसे कि जो मार्च का महीना है ना बच्चों, इसमें हमें वो डेज बताने हैं, ठीक है, जिनका डेट क्या हो, multiple of five. Multiple of five मतलब क्या, जिसको हम लोग फाइव से मल्टीप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो वो कौन कौन से डेट्स होंगे, पहले तो मैं आपको वो बताती हूँ। यहाँ पे मैं लिखती हूँ कि dates, dates that are, that are multiple of, multiple of five, ठीक है। तो कौन कौन से डेट्स हो जाएँगे बच्चों, तो यहाँ पे आप फाइव का टेबल लिख दो। एक तो फाइव को हम लोग फाइव से डिवाइड कर सकते हैं, फिर उसके बाद टेन को कर सकते हैं, फिर फिफ्टीन को, फिर ट्वेंटी को, फिर उसके बाद से ट्वेंटी फाइव आएगा और लास्ट में क्या आ जाएगा, थर्टी। इसके आगे अगर जाओगे तो क्या आएगा बच्चों, थर्टी फाइव। और हम जानते हैं कि थर्टी फाइव कोई डेट नहीं होता है, ठीक है, last to last thirty one होता है, बराबर। और थर्टी वन तो फाइव से डिविजिबल है ही नहीं, मतलब उसको नहीं लेना है, ठीक है। तो ये सारे बच्चों ऐसे डेट्स हैं जिसको हम लोग फाइव से डिवाइड कर सकते हैं। तो अब चलिए इस कैलेंडर में आप लोग देखते जाइए। देखो फाइव कहाँ पर है बच्चों, यस यहाँ पर है ना, तो एक तो ये आ जाएगा, फिर उसके बाद क्या है टेन, टेन कहाँ पर है, ये देखो यहाँ पर, ठीक, ध्यान से देखते जाओ, बहुत ही आसान है। फिर उसके बाद फिफ्टीन, फिफ्टीन कहाँ पर है बच्चों, यस ये रहा। फिर ट्वेंटी, ट्वेंटी कहाँ पर है, ये देखो। उसके बाद से क्या है, ट्वेंटी फाइव है ना, तो ट्वेंटी फाइव ये रहा। एंड लास्ट में है बच्चों थर्टी, थर्टी ये रहा, ठीक है। तो ये सारे ऐसे डेट्स हैं जो क्या है बच्चों डिविजिबल बाय फाइव, यानी जिसको हम लोग फाइव से डिवाइड कर सकते हैं, यानी कि मल्टीप्लाई कर सकते हैं, ठीक।
तो अब हमें उनका मतलब डेट ये बताना था, दिन बताना था, डेज बताना था। तो देखो बच्चों यहाँ पे आपका सैंपल स्पेस क्या क्या हो जाएगा आपको बता रही हूँ। देखो सबसे पहले क्या है, पहले कौन सा तारीख है, पाँच तारीख, ठीक है। तो ये कौन से दिन पे आ रहा है, मंडे के बाद क्या आता है, ट्यूसडे। तो यहाँ पर आप क्या लिखोगे बच्चों, यस ट्यूसडे, ठीक। फिर उसके बाद आगे थोड़ा बढ़ते जाओ, ये देखो ये रहा आपका टेन, ठीक है। तो ये कौन सा दिन है, तो ये सैटरडे है, ये संडे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, संडे। पता चला ना संडे कैसे, देखो Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday Sunday, तो यहाँ पर आप संडे लिख दीजिएगा। फिर उसके बाद कहाँ गया ये देखो पंद्रह, पंद्रह तारीख कौन से दिन पे आ रहा है, फ्राइडे को, तो यहाँ पर हम लिख देंगे फ्राइडे। फिर पंद्रह के बाद बीस, बीस कौन से दिन, वेनेसडे, तो यहाँ पर लिखिएगा वेडनेसडे। फिर बीस के बाद पच्चीस, ये देखो कभी आ रहा है मंडे को, तो यहाँ पर लिख दीजिएगा मंडे। एंड लास्ट में ये आ रहा है सैटरडे को, तो यहाँ पर लिख दीजिए सैटरडे। बस इतना ही करना था, हमने सारे डेज के नाम लिख दिए, है ना, Tuesday Sunday Friday Wednesday Monday Saturday, ठीक। तो यहाँ पे आपका एन ऑफ एस क्या हो जाएगा बच्चों, गिन करके बताओ कितने दिन है, एक दो तीन चार पाँच छः, यहाँ पर लिख देंगे हम लोग छः, ठीक। थर्ड क्वेश्चन कंप्लीट हुआ, बस इतना ही करना था। अब हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर फोर। तो इसमें देखिए क्या दिया है कि form a road safety committee of two from two boys B one B two and two girls G one G two. देखो बच्चों दो बॉयज हैं यहाँ पे, देखो दो बॉयज हैं बी वन और बी टू और दो गर्ल्स हैं जी वन और जी टू, ठीक है। आपको क्या करना है, रोड सेफ्टी कमेटी बनाना है, लेकिन दो दो का, जैसे कि जो आपका एक कमेटी रहेगा ना बच्चों उसमें बस दो ही लोग रहेंगे, ठीक है। या तो ऐसे हो सकता है कि एक लड़का एक लड़की, या फिर दोनों के दोनों लड़के हो जाए, या फिर दोनों के दोनों लड़कियां हो जाए, ठीक है बच्चों। तो इस प्रकार से आपको कमेटी बनाना है, बराबर। तो अभी इसके लिए आपको ये एक्टिविटी कंप्लीट करना है। तो देखो पहला क्या है कि कमेटी ऑफ टू बॉयज, यानी कि वो कमेटी जिसमें दो बॉयज हो, तो बॉयज कितने हैं, बी वन और बी टू, है ना। तो यहाँ पे लिख दीजिएगा बी वन और बी टू, ठीक है। इन दोनों को मिला करके हमारा बन जाएगा बच्चों एक कमेटी, ठीक है। समझ गए ना अच्छे से। यहाँ पे ऐसे डायरेक्टली लिख दो बी वन और बी टू। नेक्स्ट यहाँ पे देखो क्या है, कमेटी ऑफ टू गर्ल्स, मतलब वो कमेटी जिसमें दो गर्ल्स हो। तो गर्ल्स कौन कौन सी है, जी वन और जी टू, तो यहाँ पे हम लिख देते हैं जी वन और जी टू, ठीक है। फिर अगला है कि committee of one boy and one girl, यानी कि वो कमेटी जिसमें एक लड़का हो और एक लड़की हो, ठीक है बच्चों। तो देखो कैसे कैसे बन सकता है। पहला तो यहाँ पे बनाया गया है, देखो मतलब बी वन के साथ हमने जी वन को ले लिया, ठीक है। हम ऐसा भी कर सकते हैं कि बी वन के साथ जी टू को ले लें, है ना। तो यहाँ पे लिख देते हैं बी वन जी टू, यानी कि एक लड़का एक लड़की, ठीक है। फिर उसके बाद आप ऐसे भी कर सकते हो कि बी टू के साथ जी वन को ले लो, या फिर क्या कर सकते हो, बी टू के साथ जी टू को भी ले सकते हो, यानी इसका और इसका जोड़ी बना दो, बी टू के साथ जी टू को भी आप ले सकते हैं, ठीक है बच्चों। तो इस प्रकार से आपका जो कमिटी है वो बनेगा। अभी लास्ट में देखो सैंपल स्पेस हम लोग बता देते हैं। तो सैंपल स्पेस में क्या करेंगे, ये जो हमने कमिटीज बनाई है ना, सबको यहाँ पे लाइन से लिख देंगे, ठीक है। चलो लिखते हैं। पहला तो बी वन बी टू, मतलब दोनों के दोनों लड़के, ठीक, या फिर दोनों के दोनों लड़कियां, या फिर ऐसे भी हो सकता है। देखो यहाँ तक तो हमने लिख लिया, अभी ये लिखना है बी वन जी वन, ठीक, फिर बी वन जी टू, फिर उसके बाद बी टू जी वन, और फिर यहाँ पर आ जाएगा बी टू जी टू, ठीक। तो ये हो गया बच्चों आपका सैंपल स्पेस, ठीक है। बस हमको इतना ही बताना था, ये एक्टिविटी कंप्लीट करनी थी, हमने कर दिया। जो भी ब्लैंक प्लेसेस थे उनको हमने फिल कर दिया, ये भी ब्लैंक ही था, ठीक है। तो फाइनली ये जो आपका practice set 5.2 है ना बच्चों, ये कंप्लीट हुआ। इसमें बस चार ही क्वेश्चन दिए गए थे, सबके सब मैंने आपको सॉल्व करवा के आ, करके बता ही दिया, ठीक है। तो I hope कि आपको सारे क्वेश्चन समझ में आए रहेंगे, ठीक है। समझ में आया तो कम, ये कमेंट करके ज़रूर बताना कि हाँ हमें समझ में आया, ठीक है बच्चों। तो चलिए अभी नेक्स्ट वीडियो में हम लोग सॉल्व करेंगे practice set 5.3, ठीक। चलो गुड बाय एवरीवन।